Hello friends, Indian food recipes channel में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे एकदम authentic South Indian style sambar की रेसिपी। जब भी हम होटल जाते हैं तो Idli, Dosa या फिर मेदू वड़ा के साथ सांभर तो ऑर्डर करते ही है, राइट? वही होटल की टेस्ट वाला सांभर की रेसिपी आज मैं आपको दिखाऊंगी। तो चलिए आज की ये मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले एक Pressure Cooker में मैं ले रही हूँ एक कप तूर की दाल, जिसे अरहर की दाल भी बोलते हैं। इस दाल को हमें पानी डाल के अच्छे से वॉश कर लेना है करीब तीन से चार बार, ताकि ये जो थोड़ा हल्का येलोइश पानी है वो गायब हो जाए, यानी कि दाल अच्छे से प्योरीफाई हो जाए। तो करीब तीन से चार बार मैंने दाल को अच्छे से वॉश कर लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे फ्रेश पानी। तो एक कप तुअर की दाल के लिए यहाँ पर मैं डाल रही हूँ तीन कप पानी। साथ ही साथ हम डाल देंगे एक टीस्पून हल्दी पाउडर, थोड़ी सी हींग पाउडर। इसे अच्छे से मिला ले दाल में और फिर हम डालेंगे दो से तीन बूंद तेल। और फिर Pressure Cooker को बंद करके हम इसमें करीब चार से पाँच सीटी आने तक दाल को पका लेंगे। जब तक हमारी दाल पक रही है तब तक मैंने साइड बाय साइड सब्जियां काट ली। तो मैंने लिए है दो मीडियम साइज़ के प्याज लंबे काटे हुए, एक छोटा टुकड़ा गाजर उसे छोटे टुकड़ों में काट लिया है, एक ड्रमस्टिक यानी कि जिसे शींगा भी कहते हैं, चार से पाँच टमाटर बारीक कटे हुए, दो आलू बारीक कटे हुए और दो बैंगन बारीक कटे हुए। तो हमारा Pressure Cooker ठंडा हो गया है। मैं ढक्कन खोल के दिखाती हूँ आपको। तो आपने देखा हमारी दाल एकदम अच्छे से पक गई है। तो बस इसे थोड़ा सा Whisker से ऐसे मिक्स करके इसे साइड में रख देंगे और अब हम तड़के की तैयारी करेंगे। एक बर्तन में हम लेंगे सात से आठ टेबलस्पून तेल। तेल को अच्छे से गर्म होने दें। तेल के अच्छे से गर्म होने के बाद हम इसमें डाल देंगे एक Tej Patta, दो सूखी लाल मिर्च, साथ ही साथ एक टीस्पून जीरा, सात से आठ कड़ी पत्ता, एक टीस्पून अदरक लहसुन की कूटी हुई पेस्ट। अगर आप चाहें तो आप बारीक मिक्सी में की हुई पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। इसे अच्छे से मिला ले। करीब एक मिनट तक पकाने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे हमारे ड्रम स्टिक्स, यानी कि जिसे शींगा भी कहते हैं। इन्हें भी तेल में अच्छे से फ्राई कर ले करीब आधी मिनट तक। फिर हम इसमें डाल देंगे हमारे लंबे काटे हुए प्याज। प्याज को भी अच्छे से भुनना है हमें तेल में जब तक कि ये हल्के सॉफ्ट ना पड़े। ज़्यादा नहीं पकाना, सिर्फ ऐसे लाइट पिंकिश कलर ही रहना चाहिए इसका। साथ ही साथ हम इसमें डाल देंगे गाजर के टुकड़े, इन्हें भी तेल में फ्राई कर लेंगे। और फिर हम इसमें डाल देंगे चार मीडियम साइज़ के टमाटर बारीक कटे हुए। टमाटर एकदम इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है सांभर में, क्योंकि इससे हल्का खट्टापन आता है जिससे एकदम ऑथेंटिक फ्लेवर मिलता है हमें। तो बस इसे ढककर करीब पाँच मिनट तक लो फ्लेम पे पकने देंगे। पाँच मिनट बाद ढक्कन को हटाया हमने, तो आप देख सकते हैं कि टमाटर अच्छे से गल चुके हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे मसाले। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ एक टीस्पून हल्दी पाउडर, दो टीस्पून लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। साथ ही साथ चार टीस्पून sambar masala powder. मसालों को सब्ज़ी में अच्छे से मिला लें।
जैसे ही सब कुछ अच्छे से मिक्स हो जाता है, फिर हम इसमें डाल देंगे बैंगन और आलू। ये दोनों हम लास्ट में इसलिए ऐड कर रहे हैं क्योंकि ये बहुत जल्दी पकते हैं। अगर आपने पहले ही डाल दिया ना तो ये कुछ ज़्यादा ही गल जाएंगे, जिससे सांभर में बिल्कुल मज़ा नहीं आएगा। तो बस अब हम इसमें डाल देंगे नमक स्वादानुसार। इसे भी मिला ले अच्छे से और फिर इसे ढक कर हम पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पे पकाएंगे। पाँच मिनट बाद आप देख सकते हैं कि सब कुछ अच्छे से पक चुका है। तो अब हम क्या करेंगे ना, अब हम इसमें ऐड कर देंगे हमारी पकाई हुई दाल। तो हमने एक कप दाल को पका लिया था, राइट। तो इस दाल को हमने सब्ज़ी और मसालों में डाल दिया है। इसे अच्छे से मिक्स कर ले, फिर हम इसे फिर से ढककर लो फ्लेम पे पाँच मिनट तक पका लेंगे। पाँच मिनट बाद हम ढक्कन को हटाएंगे। तो आप देख सकते हैं कि सारी सब्जियां, सारे मसाले एकदम सब कुछ एकदम परफेक्टली पका है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे गर्म पानी। इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि सांभर बनाते वक्त हमें गर्म पानी ही यूज़ करना है, ठंडा पानी बिल्कुल भी नहीं यूज़ करना। गर्म पानी यूज़ करने से जो फ्लेवर्स है ना, वो अपना टेस्ट बनाए रखते हैं। इसी के साथ हम ऐड कर देंगे नमक स्वादानुसार। नमक को भी अच्छे से मिला ले सांभर में और फिर हम इसे ढक कर करीब पाँच मिनट तक बॉईल आने देंगे मीडियम फ्लेम पे। तो जैसे ही सांभर में अच्छा बॉईल आ जाता है, हम ढक्कन को हटा लेंगे। थोड़ा सा मिक्स कर ले सब कुछ और फिर हम इस सांभर में डाल देंगे फ्रेश कटे हुए धनिया पत्ता। तो धनिया पत्ता को हमने ऐड कर दिया, इसे भी अच्छे से मिला ले सांभर में। और अब हम इसे ढककर फिर से पाँच मिनट तक लो फ्लेम पे बॉईल होने देंगे। पाँच मिनट बाद हम ढक्कन को हटाएंगे तो हमारा सांभर एकदम रेडी है। तो बस अब गैस की फ्लेम को ऑफ करते हैं और इसे सर्व कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि हमारा सांभर जो है वो एकदम परफेक्टली तैयार है। इसकी कंसिस्टेंसी पतली है, बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं है। इसी कंसिस्टेंसी का सांभर एकदम परफेक्ट माना जाता है। और साथ ही साथ क्योंकि हमने गर्म पानी ऐड किया था तो इसका जो कलर है वो अच्छे से उभर कर भी आया है। तो बस इस मज़ेदार सांभर को आप Idli, Dosa, मेदू वड़ा किसी के साथ भी एंजॉय कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो राइस के साथ भी एंजॉय कर सकते हैं। तो बस इस मज़ेदार रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिए। और अगर आपको मेरी आज की ये authentic South Indian style sambar की रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और टेस्टी रेसिपी के साथ। Till then enjoy your sambar.